DSSSB statistical assistant के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। पहली तो है ग्रॉस और नेट सैलरी, पे स्लिप के साथ दिखाऊंगा। दूसरा Eligibility क्राइटेरिया क्या है, कोई डाउट नहीं रहेगा आपको। Syllabus क्या है, Exam Pattern क्या है, Course और test series किस तरह से हम अपने यूज में ले सकते हैं, और मैं आपको एक कोड भी प्रोवाइड करूंगा जिसके साथ आप उसको अप्लाई करके उसमें डिस्काउंट कर सकते हो। देखो, पहली बात यह है कि यहाँ पर जो मैं आपको ग्रॉस और नेट सैलरी दिखा रहा हूँ वो अगस्त 2023 माह की है, यानी कि बिल्कुल लेटेस्ट। पैंतीस चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ बेसिक पर है। पे लेवल सिक्स है, बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है, statisticalassistant की पोस्ट है, स्टैट्स पोस्ट न्यू दिल्ली में है। तो आपको जो सैलरी प्रोवाइड होने वाली है इस पर्टिकुलर पोस्ट में बिल्कुल सेम होगी। और यहाँ पर जो डीए है ना वो अभी बयालीस परसेंट चल रहा है, तो आपको बयालीस परसेंट के अकॉर्डिंग जो ग्रॉस मिलने वाला है ना वो है sixty four thousand nine thirty eight rupees. और आपको जो नेट सैलरी मिलने वाली है, यानी आपके खाते में जो आने वाली है वो है fifty nine thousand four zero one. Gross salary में कुछ कट जाता है, जैसे कि सी जी एच एस कट जाएगा आपका, एन पी एस कट जाएगा, तो ये सब कटने के बाद आपको fifty nine thousand four zero one rupees आपके खाते में मिलेगा। और जब तक आपकी जॉब लगेगी ये बयालीस परसेंट बढ़कर जो है छियालीस हो जाए, हो सकता है पचास भी हो जाए, तो यहाँ पर आपकी जो सैलरी है वो sixty four thousand nine thirty eight से बढ़कर सिक्सटी सिक्स थाउजेंड तक भी चली जाएगी, उससे ऊपर भी चली जाएगी। ठीक है, तो उस पर हम बात नहीं कर रहे हैं, हम जो करंट सैलरी है ना आज की डेट में वो ये है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्रॉपर पे स्लिप है एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय की लेटेस्ट मंथ की statisticalassistant पोस्ट के लिए। तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि कितनी सैलरी मिलने वाली है, और अच्छी खासी सैलरी है। अब यहाँ पर बात करते हैं Eligibility क्राइटेरिया की। तो देखो, एक चीज़ ये फिक्स है कि आप जब अप्लाई करोगे तो ओनली पीजी का ऑप्शन ही आएगा, यानी कि मिनिमम पीजी रिक्वायर्ड है। पीजी से कम किसी ने अगर ग्रेजुएशन कर रखा है तो वो तो पहली बात तो एलिजिबल ही नहीं है। दूसरी बात, पीजी में अगर आपने statistics, operational research, mathematical statistics और अप्लाइड statistics से किया हुआ है तो आपको किसी और चीज़ की नीड नहीं है, आप बस अप्लाई कर दो आंख बंद करके और तैयारी स्टार्ट कर दो। लेकिन अगर आपके पास इन चारों सब्जेक्ट में से कोई सब्जेक्ट नहीं है और आपने इकोनॉमिक्स, मैथमेटिक्स और कॉमर्स से किया हुआ है तो आपको फिर एक पेपर की नीड होगी, जो पेपर या तो आपने पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर ग्रेजुएशन में दिया हुआ हो, और वो पेपर इन पांचों में से ही कोई एक होना चाहिए। Quantitative methods, basic statistics, business statistics, introduction to statistics और techniques of costing and statistics. तो ये इंपॉर्टेंट बात है। ये पांचों पेपर हैं, इन पेपर में से या फिर इस सब्जेक्ट में से आपने कोई भी एक अगर ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा है तो आप इन तीनों डिग्रियों के साथ भी अप्लाई कर सकते हो। ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज थे, तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए। इसके बाद मैं बात करूं Syllabus की, तो देखो हमारे जो एक्सपर्ट हैं पर्टिकुलर पोस्ट से रिलेटेड, उन्होंने एक परफेक्ट Syllabus डिजाइन किया है जिसकी हेडिंग मैं आपको शो कर रहा हूं। तो यहाँ पर सोलह पॉइंट हैं जो आपके प्रीवियस एग्ज़ाम है उनसे रिलेटेड और आपके एग्ज़ाम आपकी जो पोस्ट है उससे रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं उनका Syllabus जो भी है उससे कंबाइंड करके ये Syllabus बनाया है। हो सकता है कुछ पॉइंट आगे और ऐड हो, हो जाएं तो हम आपको उसका डिटेल Syllabus और वीडियो भी प्रोवाइड कर देंगे। लेकिन अभी 16 पॉइंट हैं और इनमें कौन-कौन से टॉपिक आएंगे वो आपको Effective Study एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। ये सभी पॉइंट जो हैं हेड मैंने हेडिंग लिखी है, इसके अंदर डिटेल Syllabus भी आपको एप्लीकेशन में मिल जाएगा, वहाँ पर आपको जो है Course वगैरह भी अवेलेबल हो जाएगा। तो प्रॉपर तरीके से पढ़ लेना क्योंकि Math भी इसमें शामिल है आपके एग्ज़ाम में, तो एक भी क्वेश्चन छोड़ने की नीड नहीं है। अब बात करते हैं Exam Pattern की। तो देखो सेक्शन ए और सेक्शन बी दो आएंगे। सेक्शन ए भी 100 क्वेश्चन आएंगे और वो 100 मार्क्स के होंगे, हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा। सेम सेक्शन बी जो है उसमें भी 100 क्वेश्चन आएंगे और हर क्वेश्चन एक मार्क्स का है तो 100 मार्क्स का ही हो गया। तो टोटल मिला के 200 मार्क्स का पेपर हो गया। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, नेगेटिव मार्किंग जो है वो 1/4 है, यानी कि it means अगर आपको सही करने पर एक नंबर मिल रहा है तो गलत करने पर आपको जो है 0.25 काट लिया जाएगा, ये आपको समझना है। और अगर आपने कोई क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं किया तो कोई भी मार्क्स नहीं कटेगा। इसके साथ मैं आपको बात करूं Course की, हमने एक Course लॉन्च किया हुआ है, test series भी प्रोवाइड की हुई है, उसमें क्या क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो पहले इंपॉर्टेंट बात, आप कूपन अप्लाई कर सकते हो उसमें NOTES के साथ और आपको 99 रुपीज़ का यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा प्रॉपर तरीके से, तो आप ये अप्लाई कर सकते हो। कंप्लीट Course लेक्चर्स हैं जिसमें आपको Notes भी प्रोवाइड होंगे, बाईलिंगुअल हिंदी एंड English में दोनों चीज़ें प्रोवाइड होंगी। जितना भी कंटेंट मैं आपको बता रहा हूँ वो हिंदी और English में प्रोवाइड हो जाएगा आपको। आपको test series भी हिंदी English में प्रोवाइड होगी, आपको वीडियोज़ भी हिंदी English में प्रोवाइड होगी, आपको लेक्चर Notes भी हिंदी English में प्रोवाइड होंगे। अब इसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो कंटेंट हम प्रोवाइड कर रहे हैं ये ओनली सेक्शन बी के लिए, यानी स्टैट्स के लिए। जो हमने Course कराया हुआ है, आपको लेक्चर्स कराए हुए हैं, उस पर प्रैक्टिस क्वेश्चन, साथ में उनके वीडियो सॉल्यूशन भी प्रोवाइड किए हुए हैं, test series भी आपको प्रोवाइड की हुई है। DSSSB statistical assistant के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए थे उनके भी हमने सॉल्यूशन वीडियो प्रोवाइड किए हुए हैं। statistics रिलेटेड जो भी एग्जाम हुए हैं उनके भी हमने पेपर वीडियो आपको प्रोवाइड किए हुए हैं, जो लगभग 8 से 10 वीडियोज़ हैं। इनमें आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे जो आपके एग्जाम में सीधे सीधे उठ के आ जाएंगे। ये भी हमने आपको प्रोवाइड किया हुआ है। फॉर्मूला बैंक भी हमने आपको प्रोवाइड किया हुआ है। लास्ट टाइम पर आप इसको देखकर रिवाइज कर सकते हो प्रॉपर तरीके से। इसको हम थोड़े टाइम बाद अपलोड करेंगे और ये सारी चीज़ें आपको टाइमली अपलोड मिल जाएंगी। प्रॉपर तरीके से Course को पढ़ने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, या फिर आप वेबसाइट में आपको बता रहा हूँ वहाँ पर जाकर आप Course को अवेल कर सकते हो। W W dot I T sum itsumsolution.in से और www.effectivestudy.in से। तो यहाँ पर जाकर आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना या फिर प्ले स्टोर पर सीधा सर्च कर सकते हो Effective Study, तो वहाँ पर डाउनलोड करके आप Course अवेल कर सकते हो। अगर आपको कोई और क्वेरी है तो itsumsolutions@gmail.com, effectivestudyofficial@gmail.com पर आप वो क्वेरी पूछ सकते हो। लेकिन Eligibility क्राइटेरिया या फिर पे वगैरह से रिलेटेड आपकी क्वेरी इसी में सॉल्व हो जानी चाहिए। ये आप थोड़ा सा ध्यान रखो, बहुत अच्छे से पढ़ो। जितना अच्छे से पढ़ोगे जॉब के चांसेस बहुत ज़्यादा है, इसमें अप्लाई करने वाले स्टूडेंट बहुत कम हैं और जो परफेक्टली एलिजिबल हैं उस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए। तो मैंने बता दिया है आपको, अच्छे से तैयार कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। Good luck.